Hello Namaskar dosto, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel study 54 mainpuri में। डियर फ्रेंड्स, देखिए आज हम लोग 22 और 23 February दोनों ही डेट की Current Affairs को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम प्रीवियस वीडियो का क्विक रिवीजन कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, किस केंद्रीय मंत्रालय या संस्थान ने रिमेंगिंग म्यूजियम इन इंडिया पर वैश्विक शिखर सम्मेलन का आयोजन किया है? तो किसने किया है? सांस्कृतिक मंत्रालय ने। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू है, 2022 में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता किस देश के पास है? तो किसके पास है? इंडोनेशिया के पास। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन। नेक्स्ट है, दुनिया की पहली महिला किस प्रक्रिया से एचआईवी से ठीक हुई हैं? तो किससे हुई हैं? स्टेम सेल ट्रांसप्लांट प्रक्रिया से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना ने अपने युद्धपोत आईएनएस विशाखापट्टनम से 18 February 2022 को समुद्र में किस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो किसका किया है? ब्रह्मोस मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है। ठीक है, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी अशोक कुमार को सरकार द्वारा भारत का पहला राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक नियुक्त किया गया है। ठीक है, किसे किया गया है? जी अशोक कुमार को। कौन बने हैं ये? पहले राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक नियुक्त हुए हैं। ठीक है, चलिए चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन पर। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, खजुराहो नृत्य महोत्सव किस भारतीय राज्य में आयोजित किया जाने वाला एक प्रसिद्ध कार्यक्रम है? तो किस राज्य में खजुराहो नृत्य महोत्सव होता है? मध्य प्रदेश में। ठीक है, देखिए यहाँ पर पिक्चर भी मेंशन की है। नेक्स्ट देखिए, इसका इम्पोर्टेंट पॉइंट है, अड़तालीसवां खजुराहो नृत्य महोत्सव मध्य प्रदेश में शुरू हुआ और सप्ताह भर चलने वाला यह महोत्सव उत्सव 26 February 2022 तक चलेगा। ठीक है, कब तक चलेगा? 26 February 2022 तक ये कार्यक्रम चलेगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज का क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में किस राज्य में आर्केस्ट्रा बार में कलाकारों पर जेंडर कैप को खत्म कर दिया है? तो देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने किस राज्य में, महाराष्ट्र में जो आर्केस्ट्रा बार था उसमें जेंडर कैप था उसको ख़त्म कर दिया है। ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी देख लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र के अधिकारियों द्वारा आर्केस्ट्रा बार में महिला एवं पुरुष कलाकारों की संख्या को चार तक सीमित करने की शर्त को ख़त्म कर दिया है। ठीक है, चार कलाकार पहले थे लेकिन अब इस सीमा को ख़त्म कर दिया है। ठीक है, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमालय के पर पारितंत्र में परागण में किस निशाचर परागणक की महत्वपूर्ण भूमिका पाई गई है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमालय के पारितंत्र में परागण में किस निशाचर पराग परागणक की महत्वपूर्ण भूमिका पाई गई है? तो किसकी पाई गई है? पतंगे की। देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, हाल के एक अध्ययन के अनुसार पूर्वोत्तर भारत के हिमालयी पारिस्थितिकी तंत्र में परागण के लिए पतंगे महत्वपूर्ण हैं। ठीक है, यहाँ पर पिक्चर भी मेंशन की है पतंगे की। देखिए ये पतंगे की पिक्चर मेंशन की है, आप देख सकते हैं, देखने में कितना अजीब सा लग रहा है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो किस दिन मनाया जाता है? 21 फरवरी को। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस विश्व भर में 21 फरवरी को मनाया जाता है और इस दिन को मनाने का मुख्य उद्देश्य विश्व भर में अपनी भाषा संस्कृति के प्रति लोगों को रुझाने, लोगों में रुझान पैदा करना तथा जागरूकता फैलाना है। ठीक है, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। विश्व चिंतन दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो विश्व चिंतन दिवस कब मनाया जाता है? 22 फरवरी को मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? इंपॉर्टेंट पॉइंट है, विश्व चिंतन दिवस दुनिया भर में सभी गर्ल स्काउट्स, गर्ल गाइड और अन्य गर्ल ग्रुप द्वारा प्रतिवर्ष 22 फरवरी को मनाया जाता है और यह दिन दुनिया भर में भाई बहनों के बारे में विचार करने, उनकी चिंताओं को दूर करने और मार्गदर्शन करने के सही अर्थ को समझाने के लिए मनाया जाता है। ठीक है, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार ने सप्ताह भर चलने वाली विज्ञान सर्वत्र पूज्यन्ते विज्ञान प्रदर्शनी का आयोजन किया। 22 से 28 फरवरी 2022 तक विज्ञान सर्वत्र पूज्यन्ते पूज्यते नामक एक सप्ताह की लंबी विज्ञान प्रदर्शनी का आयोजन किया है और यह एक हाइब्रिड मॉडल के माध्यम से देश भर में 75 स्थानों पर एक साथ आयोजित किया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, Dada Saheb international film festival award 2022 निम्न में से किसे बेस्ट फिल्म का अवार्ड प्रदान किया गया है? तो जो हमारा इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2022 है उसके लिए बेस्ट फिल्म का अवार्ड देने के लिए किसे चुना गया है? तो शेर शाह को चुना गया है। इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी देख लेते हैं। विष्णुवर्धन द्वारा निर्देशित शेर शाह परमवीर चक्र से सम्मानित विक्रम बत्रा के जीवन पर आधारित है ये, ठीक है। जिन्होंने क्या किया था, 1999 में कारगिल युद्ध के दौरान पाकिस्तानी घुसपैठियों की भारतीय पाकिस्तानी घुसपैठियों को भारतीय क्षेत्रों से खदेड़ते हुए राष्ट्र की सेवा में अपना जीवन बलिदान कर दिया था, ठीक है। तो आज के लिए डियर फ्रेंड्स इतना ही रखते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आज के लिए यहीं तक रखते हैं डियर फ्रेंड्स, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए ताकि कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूं तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन फाइंड हो जाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार, हैव ए नाइस डे।